हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभात पोद्दार और मैनेजमेंट सीरीज में जो हम वीडियोस बना रहे हैं उसमें आपका स्वागत है। आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है depreciation, जिसको हिंदी में मूल्यह्रास कहते हैं। देखिए, एग्जाम में सवाल आपसे कभी भी पूछा जा सकता है कि भाई साहब ये depreciation का मतलब क्या होता है। तो देखिए, depreciation का बहुत सिंपल सा अर्थ है, आपने एक मशीन खरीदी है दस लाख रुपए में, क्या उसकी इफिशियंसी उतनी ही रहेगी अगले साल भी जितनी जब वो नई मशीन थी तब थी, या दस साल बाद भी क्या वो उतनी ही इफिशियंट रहेगी? तो जाहिर सी बात है नहीं रहेगी, यानी आपको उसकी जगह एक नई मशीन दस साल बाद खरीदनी पड़ेगी। अब दस साल बाद फिर इतना सारा पैसा एकदम से कहाँ से आएगा? तो हर साल आप थोड़ा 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 पैसा उसमें से कम करते रहते हैं। यानी एक लाख की मशीन है, हर साल मान लीजिए आप दस दस हज़ार रुपये उसके मूल्य से कम कर रहे हैं, तो ये depreciation है, ताकि एक साल के अंत तक आपके पास फिर एक लाख रुपए इकट्ठा हो पाए, ताकि आप एक नई मशीन खरीद पाएँ। देखिए, जाहिर सी बात है कि depreciation पे बहुत सारे सवाल कई बार एग्जाम में आते हैं। अब depreciation के दो जो सबसे फेमस मेथड्स हैं, एक है S L M straight line method और एक है डब्ल्यू डी वी यानी रिटर्न डाउन वैल्यू। बहुत ही आसान है, दो मिनट में आपको समझ में भी आ जाएंगे। देखिए साहब, मान लीजिए आपने सौ रुपये की एक मशीन खरीदी थी और आप मानते हैं कि इसका दस साल इसकी उपयोगिता रह सकती है, तो हर साल आप डिवाइड कर दीजिए सौ को दस से, आंसर आएगा दस। यानी हर साल आप क्या करेंगे, सौ में से दस रुपये माइनस कर देंगे, बचा कितना, नब्बे बचा। अगले साल फिर क्या करेंगे, फिर दस रुपये माइनस कर देंगे, फिर कितना बचा, अस्सी। ऐसा करते जाएंगे करते जाएंगे, अंत में स्ट्रेट लाइन मेथड में इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। ये सिंपल सा स्ट्रेट लाइन मेथड होता है। डब्ल्यू डी वी थोड़ा सा चेंज है, जिसको कहते हैं कि इसमें आपने सौ रुपए की एक अगेन मशीन ली, अब आपने पहले साल क्या किया, दस, अगेन दस साल की इसकी वैल्यू है मान लीजिए, पहले साल आपने दस साल उसमें से माइनस किए, बचे कितने, नाइन्टी बचे। अब आप देखिएगा आपने दस परसेंट वैल्यू कम की थी, इससे भी दस परसेंट ही कम करिए, यानी नाइन्टी का दस परसेंट कितना होता है, नौ होता है, यानी अब क्या बचा, एट्टी वन बचा। अगले साल कितना करेंगे, एट पॉइंट वन करेंगे। इस प्रकार से आप करते जाएंगे। ये थोड़ा सा कैलकुलेशन थोड़ा सा ज़्यादा टिपिकल होता है स्ट्रेट लाइन मेथड से। आमतौर पे जो इंडस्ट्री में यूज होता है वो रिटर्न डाउन वैल्यू होता है। अंत में एक छोटा मोटा वैल्यू बचेगा, उसको स्क्रैप वैल्यू कहते हैं। एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई भी प्रश्न आए, मुझे लगता है आप इसका जवाब दे पाएंगे। आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब जरूर करिएगा और जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि ऐसे वीडियोस हम।